Hit and run law, नए हिट एंड रन कानून को लेकर ड्राइवर क्यों कर रहे विरोध? पढ़े संशोधन के बाद क्या क्या हुआ बदलाव? पहले क्या था कानून और अब संशोधन क्या होगा? हिट एंड रन मामले को आईपीसी की धारा दो लापरवाही से वाहन चलाना 304A लापरवाही के कारण मौत और 338 जान जोखिम में डालना के तहत केस दर्ज किया जाता है। इसमें दो साल की सजा का प्रावधान है। विशेष केस में आईपीसी की धारा 302 भी जोड़ दी जाती है। संशोधन के बाद सेक्शन 104 2 के तहत हिट एंड रन की घटना के बाद यदि कोई आरोपी घटनास्थल से भाग जाता है, पुलिस या मजिस्ट्रेट को सूचित नहीं करता है तो उसे 10 साल तक की सजा भुगतनी होगी और जुर्माना देना होगा।